हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Shivani art classes में। तो आज के इस वीडियो में हम Kshitindranath Majumdar के विषय में जानकारी देखेंगे, जो आपके सभी कला एग्जाम के लिए बहुत ही उपयोगी होंगे। और अगर इसके पहले के वीडियोस आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप चैनल पर जाइए और सभी वीडियो देखिए। एक एक वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है। अगर आप अभी से तैयारी करेंगे तो ही आपका सिलेक्शन होगा, चाहे वो डीएसएसबी के स्टूडेंट हो, चाहे वो TGTPGT की तैयारी कर रहे हो या फिर KVSNVS की, किसी भी प्रकार से अगर आप आर्ट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो Shivani art classes चैनल पर विजिट करें और वहाँ जितने भी वीडियो हैं, प्लेलिस्ट हैं, आप सभी को देखें, अपने नोट्स बनाएँ और सिलेबस के अकॉर्डिंग अच्छी नोट्स तैयार करें जो आपके एग्ज़ाम के समय भी रिवीजन में काफ़ी हेल्प करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं Kshitindranath Majumdar के विषय में कला एग्ज़ाम में उपयोगी जानकारी। तो सबसे पहले बात करें तो Kshitindranath Majumdar जो थे, ये अपने आध्यात्म को आधार मानकर अपने जीवन की समग्रता के आंतरिक ऐक्य में आस्था रखने वाले संकोची एवं मितभाषी मजूमदार जो थे, इनकी जो जन्मस्थली थी वो बंगाल का मुर्शिदाबाद जिला था। और ये जो थे बंगाल स्कूल के विकास में इन्होंने काफ़ी सहयोग दिया और इसके बावजूद ये स्वयं को आधुनिकता में नहीं ढाल पाए, ठीक है। और ये, ये जो थे अवनींद्र नाथ के प्रमुख शिष्य थे। काफ़ी अभावों में इन्होंने जीवन यापन करते हुए अपने शिक्षा को गवर्नमेंट स्कूल ऑफ आर्ट कोलकाता से प्राप्त किया और अध्ययन के उपरांत ये इंडियन सोसाइटी ऑफ ओरिएंटल आर्ट में शिक्षक नियुक्त हुए। इसके पश्चात स्कूल of arts and crafts में लखनऊ में व्याख्याता चित्रकला पद पर कार्यरत रहे। साथ ही 1942 ईस्वी में इन्होंने इलाहाबाद विश्वविद्यालय में तत्कालीन कुलपति अमरनाथ झा के सहयोग से चित्रकला विभाग की स्थापना की और 1964 ईस्वी तक वहां पर अपनी सेवाएं दी। इलाहाबाद में ही इन्होंने 1975 में ये ब्रह्मलीन हो गए, यानी कि इनका निधन 1975 में हुआ। और इनके जो चित्रण की तकनीक थी वो थी वॉश तकनीक इन्होंने अपनाई थी। साथ ही वॉश तकनीक के साथ ही इन्होंने निजी टेम्परा पद्धति को भी छोड़ा नहीं था। इनके चित्रों में मानवाकृतियाँ भारतीय सौंदर्य के प्रतीक रही हैं। प्रवाहपूर्ण रेखांकन, क्षीण आकृतियों के पतले लंबे शारीरिक अंग, झुके शीश तथा उदास सी आंखें, आकर्षक केश सज्जा अलौकिक एवं स्वप्नमयी लगती हैं, ठीक है। चित्र संयोजनों में चाहे किसी घरेलू वातावरण का चित्र हो अथवा प्राकृतिक स्थल का, सभी कुछ अपने यानी कि इन्होंने गतिमान रेखाओं में अंकित किया।
साथ ही किसी कवि की कल्पना के समान सुंदर वातावरण उत्पन्न करने का प्रयास किया। जया अप्पा स्वामी के अनुसार क्षितींद्रनाथ के रंग व रेखाओं में मध्यकालीन कवियों की कविता का आभास भी होता है। आकृति प्रधान चित्रों के पृष्ठभूमि में वृक्षों का अधिक प्रयोग किया है। आकृति जितनी सुंदर है, वृक्ष भी उतने ही लुभावने हैं चित्रों में। शैलीगत भिन्नता अधिक नहीं मिलती है इनके चित्रों में। धार्मिक व पौराणिक आख्यान प्रिय विषय थे इनके, जिसमें रामायण, महाभारत, कृष्णलीला तथा चैतन्य महाप्रभु के आध्यात्मिक जीवन का चित्रण प्रमुख था। देवियों का भी चित्रण इन्होंने किया है। कोलकाता जैसे महानगर में रहकर भी आप वहाँ के वातावरण तथा जीवन को अपने चित्रों का विषय नहीं बना पाए। ये वैष्णववादी थे और यही कारण है कि इनकी अधिकांश उत्कृष्ट मौलिक कृतियाँ बंगाल के महान संत चैतन्य महाप्रभु के आध्यात्मिक जीवन से प्रेरित रही हैं। विशिष्ट शैली भी जो इन्होंने की है, श्री चैतन्य श्रृंखला में दिखाई देती है इनकी। एक सजग प्रेक्षक की तरह ये कार्यप्रणाली इनकी जो है पृथक रही है और रस संवेदना भी काफ़ी विकसित थी। ठीक है, आकृतियाँ अग्रभूमि के मध्य में मंच सज्जा के समान स्थित रही हैं पृष्ठभूमि में, और हरे, पीले व बैंगनी रंगों का हल्का तरल फैलाव इन्होंने चित्रों में दिखाया है। रहस्यात्मकता व सहज आकर्षण दिखाई देता है इनके चित्रों में। ये ऐसे कलाकारों में से थे जिन्होंने गहन अंतः प्रेरणा की अभिव्यंजना करते हुए कला में एक नवीन दिशा का चयन किया। संकोची होने के कारण आप आत्म प्रचार से भी काफ़ी दूर रहे तथा अपनी कला को वादग्रस्त नहीं बनाया। इनकी जो कला है वो वाद विवादग्रस्त नहीं रही है। आपके प्रतिनिधि चित्र कोलकाता म्यूजियम, कोलकाता, भारत कला भवन Varanasi, national gallery of modern art New Delhi में सुरक्षित हैं। मूल साधक होते हुए भी आधुनिक भारतीय कला के श्रेष्ठ प्रतिभाशाली कलाकारों में से थे Kshitindranath Majumdar, जिनकी कलात्मक उपलब्धियां आज भी गरिमामय एवं मुखर दृष्टिगत यानी कि दिखाई देती हैं। तो चलिए इनके विषय में जो एग्जाम के दृष्टि से उपयोगी टॉपिक है उनको भी हम देख लेते हैं इस वीडियो में। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। जो भी आर्ट की तैयारी कर रहे स्टूडेंट है सभी के पास तक ये वीडियो आप पहुंचाइए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपके आर्ट एग्ज़ाम के दृष्टि से बहुत ही उपयोगी वीडियो दिए जाते हैं, साथ ही क्वेश्चंस भी कराए जाते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देख लेते हैं शॉर्ट में जानकारी। Kshitindranath Majumdar का जन्म है 31 जुलाई अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी। स्थान की बात की जाए तो इनका जन्म मुर्शिदाबाद जिले के, ठीक है, मुर्शिदाबाद जिले के जगताई ग्राम पश्चिम बंगाल में हुआ था। 31 जुलाई अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी मुर्शिदाबाद जिले के जगताई ग्राम पश्चिम बंगाल में Kshitindranath Majumdar का जन्म हुआ था। शिक्षा इन्होंने जो ली थी गवर्नमेंट स्कूल ऑफ आर्ट कोलकाता से ली थी। ठीक है, शिक्षा इन्होंने कहाँ से प्राप्त की? गवर्नमेंट स्कूल ऑफ आर्ट कोलकाता से।
इसके बाद देखते हैं इनके कलागुरु कौन थे? अवनींद्रनाथ ठाकुर। Kshitindranath Majumdar के कलागुरु कौन थे? अवनींद्रनाथ ठाकुर। साथ ही इनका जो अन्य नाम है एग्जाम में पूछा जाता है तो चैतन्य सिद्ध इन्हें कहा जाता है, चैतन्य सिद्ध चित्रकार, संत चित्रकार, साथ ही भावों का सम्राट किसे कहा जाता है? Kshitindranath Majumdar को। अध्यापक के रूप में ये कहाँ पर रहे तो 1912 ईस्वी से 30 ईस्वी तक India society of oriental art, ठीक है, India society of oriental art Kolkata में ये 1912 से 30 ईस्वी तक अध्यापक के पद पर इन्होंने कार्य किया। ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं Kshitindranath Majumdar अध्यक्ष के रूप में 1942 से चौंसठ ईस्वी तक इलाहाबाद विश्वविद्यालय कला विभाग के अध्यक्ष रहे और यहीं पर इन्होंने रुचि कला विभाग की स्थापना की। एग्जाम में कई बार पूछा गया है रुचि कला विभाग की स्थापना किसने की? Kshitindranath Majumdar ने की और इलाहाबाद विश्वविद्यालय में ही है ये रुचि कला विभाग। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इनके चित्रों का जो विषय रहा है, Kshitindranath Majumdar के चित्रों का विषय वैष्णो धर्म यानी कि राधा कृष्ण से रिलेटेड इन्होंने चित्र बनाए हैं ज़्यादातर, और ये बंगाल के महान संत चैतन्य महाप्रभु से भी अधिक प्रभावित थे। ठीक, आगे बढ़ते हैं। चित्रण पद्धति की बात की जाए तो जल रंग वॉश पद्धति के साथ टेम्परा माध्यम में भी इन्होंने चित्रण कार्य किया है, जैसा कि अभी मैंने बताया ऊपर। इसके बाद हम देखते हैं इनके प्रसिद्ध चित्रों को। Kshitindranath Majumdar के प्रसिद्ध चित्रों में है चैतन्य का गृह त्याग। ठीक है, चैतन्य का गृह त्याग जो कि भारत कला भवन वाराणसी में। इसके बाद है बालक ध्रुव की तपस्या, गीत गोविंद चित्र श्रृंखला इन्होंने बनाई है। पालित मृग, रासलीला, प्रभु हरिदास अंतिम अवस्था में, ये भी इनका चित्र रहा है और काफ़ी फेमस चित्र रहा है। चैतन्य का गृह त्याग जो चित्र है ये किस चित्रकार ने बनाया है? Kshitindranath Majumdar ने। ये कई बार आपके एग्जाम में पूछा भी गया है। ठीक है, और प्रभु हरिदास अंतिम अवस्था में ये भी इन्हीं का चित्र है, Kshitindranath Majumdar का। साथ ही आपको बता दें Kshitindranath Majumdar का जो प्रथम चित्र है वो है बालक ध्रुव की तपस्या, और जिसे एक अंग्रेज ने अस्सी रुपए में खरीदा था, ये भी आप ध्यान रखेंगे। ठीक है, इंडियन प्रेस इलाहाबाद के मालिक श्री हरकेशव घोष के विशेष प्रस्ताव पर गीत गोविंद जो चित्रावली है ये किसने तैयार की? Kshitindranath Majumdar ने। किसके प्रस्ताव पर? श्री हरिकेशव घोष के विशेष प्रस्ताव पर। ठीक है, और ये कौन थे श्री हरिकेशव घोष? इंडियन प्रेस इलाहाबाद के मालिक थे। तो ये इम्पॉर्टेंट जानकारी है और अक्सर एग्जाम में जन्म, मृत्यु, चित्र पूछे जाते हैं, कौन सा चित्र किसका है और कहाँ से शिक्षा प्राप्त की। तो जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं एग्ज़ाम की दृष्टि से वही आपको बताया जा रहा है। इनके कुछ अन्य उल्लेखनीय कार्य हैं, इनको भी आप देखिए। बिहार के एक ड्रामा समूह यात्रा दल के लिए इन्होंने मंच सज्जा का काम किया था। गीत गोविंद नामक चित्रावली इलाहाबाद से प्रकाशित किया था। Kshitindranath Majumdar का निधन 9 फरवरी 1975 ईस्वी इलाहाबाद में हो जाती है। ठीक है, तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा? अ, अच्छा लगा तो लाइक करें, साथ ही इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें सभी स्टूडेंट के पास जो भी आर्ट की तैयारी कर रहे हैं। और इस चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.